Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे union public service commission UPSC की न्यू नोटिफिकेशन के Admit Card Update के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ई Admit Card है वो आपका यहाँ पर जारी कर दिया गया है UPSC EPFO recruitment 2023 का, जिसका फ्रेंड्स डिटेल आप चेक कर सकते हैं। एनफोर्समेंट ऑफिसर या अकाउंट ऑफिसर या फ्रेंड्स आपकी assistant provident fund commissioner EPFO 2023 का जो Admit Card है वो आपका जारी कर दिया गया है। इसका जो डायरेक्ट लिंक है यूपीएससी ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा, या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहां पर भी आपको लिंक मिल जाएगा इसके Admit Card का, जो कि फ्रेंड्स Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। बात करेंगे इसके ई Admit Card के डाउनलोड करने की प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका एक नोटिस है जो कि आप चेक कर सकते हैं, जिसमें आपका जो शॉर्टलिस्टिंग कैंडिडेट है उनको फ्रेंड्स यहाँ पर जो इनका एग्जाम है जो कि offline pen and paper based recruitment test जो होगा वो 2 जुलाई 2023 को आपका कंडक्ट किया जाएगा साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे तक 79 सेंटर्स पे। अब इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस ई Admit Card पोर्टल पर आना है और यहाँ पर आपको बाई रजिस्ट्रेशन आईडी पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर एंटर करना है। आपको आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर एंटर करना है। और ये फ्रेंड जो आरआईडी नंबर होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, ये आपके 11 डिजिट का होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं पता है तो आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी पर भी क्लिक कर सकते हैं और आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी है उसको रीजनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपको नंबर जो है आपका रजिस्ट्रेशन आईडी का वो देना है, डेट ऑफ बर्थ देनी है और एक कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो फॉरगेट ऑप्शन है उस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपको देखिए यहाँ पर आपका नाम, आपका फादर नेम, आपका मदर नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ और जो एक कैप्चा कोड आपको यहाँ पर शो करेगा वो डालने के बाद आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपको आपका रजिस्ट्रेशन जो आईडी है वो आपके मोबाइल नंबर पर और मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन सेक्शन से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो आपका Admit Card है वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर EPFO 2023 परीक्षा के लिए प्रवेश दिया गया है। यहाँ पर देखिए जो परीक्षा की तारीख है वो आपको 2 जुलाई 2023 यहाँ पर मिल जाती है। साथ में आपको आपका नाम, आपका roll number, photo ID card number जो भी आपने दिया होगा फॉर्म को अप्लाई करते समय वो आपको शो करेगा। फादर नेम, मदर नेम, आपका सेंटर आपको यहाँ पर शो करने लगता है।
इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आते हैं तो आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है वो जानकारी आपको मिल जाएगी। साथ में आपको यहाँ पर टाइम मिल जाएगा कि किस टाइम पर आपका कौन सा सब्जेक्ट कोड आपका यहाँ पर रहेगा और वेन्यू ऑफ एग्जाम आपका क्या है। भर्ती स्थल पर इस प्रवेश पत्र का आपको प्रिंट आउट लेके जाना है, साथ में फोटो पहचान पत्र, मूल आईडी मतलब ओरिजिनल कंडीशन में आपको लेके जाना होगा, जिसका भी क्रमांक आपको ऊपर शो करता है वो वाली आईडी को। साथ में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर 10 मिनट पहले परीक्षा स्थल पर जो आपका गेट है वो बंद कर दिया जाएगा, इसलिए ध्यान से जो भी टाइम आपको दिया गया है उससे पहले आप रिपोर्ट वहां पर करें। नीचे आने पर फ्रेंड्स सेकंड पेज में आपको कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। आप इंस्ट्रक्शंस को पढ़ सकते हैं। जो मेन मेन पॉइंट है वो मैंने आपको बता दिए हैं। इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही आप इन नोटिफिकेशन को, आप यहाँ इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट कर सकते हैं। और आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने की प्रोसेस मैंने आपको बता दी है। बाकी की जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Last thanks for watching.